Bharat at nine Kavendra Chauhan के साथ। बेबस पीड़ित बेटी को उठा ले गए सपा नेता, गला घोट कर कर दी हत्या। बेशर्म पुलिस।
किसी ने कोई सुनवाई नहीं की। यही कहा कि तुम्हारी लड़की बालिग है, कहीं भाग गई हो कि आ जाएगी, बयान करेगी।
कौन कह रहा था ये?
जितने अधिकारी हैं, सी ओ, इंस्पेक्टर, सबने यही कहा।
चौबीस घंटा बीत जाने के बाद भी उसमें जो एफ I R में पंजीकृत होना था बदल जाना चाहिए था, वो नहीं हुआ था।
योगी राज में सपा नेता के ठिकाने पर बेटी का शव।
rajol singh उठा के लाए हैं।
शर्म करो उन्नाव पुलिस। एक महीने बाद मां के आत्मदाह की कोशिश पर लिखी रिपोर्ट।
इसमें पुलिस की लापरवाही है भैया। पुलिस के इंस्पेक्टर कहने लगे तुम्हारा जरिया है पैसे कमाने का, उससे तुम मांग रही हो चार लाख, लड़की तुम्हारे पास है।
एफ I R होने में महीनों लग गए। सपा नेता आरोपी, उसी के ठिकाने पर मिला शव। थाने में सोती रही बेशर्म उन्नाव पुलिस। सपा नेता के सामने पुलिस का सरेंडर। पुलिस मेहरबान, योगी मौन, गुंडे बने शैतान। क्या यही है रामराज? मां चीख चीख कर कहती रही, वो हैवान उठा ले गया है बेटी।
ये आ जाते मेरे साथ में तो मेरी लड़की जिंदा मिल जाती।
ये rajol singh.
बेटी तो मर गई, पिता बेसुध है, पुलिस आजाद है। योगी जी यूपी में आम आदमी का बेटी का बाप होना गुनाह है क्या? योगी राज बेटियों के डरावने दिन। सपा नेता के ठिकाने पर गुंडा राज।
दो हज़ार पंद्रह में बॉलीवुड की एक फिल्म आई थी जो कि दो घंटे उनतीस मिनट की थी। प्रकाश झा साहब ने इसको डायरेक्ट किया था और अभिनेत्री थी प्रियंका चोपड़ा। आप सभी ने इस फिल्म को देखा होगा। इस फिल्म में एक नेता था जो कि विधायक का भाई था, वो एक लड़की को उठाकर ले जाता है, उसके घर से उठाकर ले जाता है, उसको अपहरण करता है, उसके साथ दरिंदगी करता है, उसकी हत्या कर देता है। यह देखकर पूरे देश का खून खौला होगा, पूरे देश का। लेकिन चूंकि एक फिल्म थी तो इसको महज वहीं तक सीमित रहने दिया गया। हमें भी लगा कि यह फिल्मों में होता है, लेकिन क्योंकि एक कहावत है कि फिल्में समाज का आईना होती, लेकिन यह समाज आज तक जीवित है इसको सोचना भी बड़ा संकट भरा हो जाता। दर्शकों, उन्नाव में एक नेता जो कि समाजवादी पार्टी से कहीं ना कहीं संबंधित है, क्योंकि उसका जो पिता था वो समाजवादी पार्टी में एक मंत्री का पद धारण किए हुआ था। उसकी चार साल पहले मृत्यु हो गई, लेकिन उसके बेटे का आज भी इतना रसूख है कि वो एक दलित बेटी को उठाकर ले जाता है। एक एक शब्द मेरा नोट करिएगा। एक दलित बेटी को उठाकर ले जाता है, उसका अपहरण करता है, उसको महीनों तक अपनी हवेली में, अपनी प्रॉपर्टी में उसको बंद रखता है। अब आप कहेंगे कि वो बेटी थी, उसके परिजन कहां थे, उन्होंने पुलिस से क्यों नहीं शिकायत की? तो आपको सुनकर हैरानी होगी कि मां बाप पूरा परिवार पुलिस के रोजाना चक्कर काटता रहा, पुलिस ने रिपोर्ट तक नहीं लिखी, एफ I R तक नहीं लिखी। मां बेचारी बेबस पुलिस वालों का हाथ पकड़कर उसे उस नेता के, जहां पर उसका सो कॉल्ड आश्रम है, उसकी जो प्रॉपर्टी है वहां पर लेकर गई, उसके ठिकाने पर लेकर गई। और उसकी मां का कहना है, उसने बताया कि ये देखिए, ये सामने जो हवेली दिख रही है इसके अंदर मेरी बेटी बंद है, आप इसको खुलवाइए। पुलिस वालों ने नहीं खुलवाई। इसलिए आज हम कह रहे हैं कि ये बेशर्म पुलिस है और ऐसा पहली बार नहीं हुआ है। उस मां ने, वो लखनऊ पहुंचती है, अखिलेश यादव की गाड़ी के सामने लेट जाती है, आत्मदाह करने की कोशिश करती है और अखिलेश यादव से कहती है कि साहब अपने नेता से कहकर देखो तो सही, अगर आप अपने नेता से कह दोगे तो मेरी बेटी छूट जाएगी। यह कहना है उस मां का कि उसने अखिलेश यादव की गाड़ी के सामने आत्मदाह करने की कोशिश की, जो तस्वीरें हम सभी ने देखी थी। और उसने कहा कि साहब अपने नेता से कह दो कि मेरी बेटी को छोड़ दे, हम दलित लोग हैं, गरीब लोग हैं, निर्धन लोग हैं। अखिलेश यादव ने नहीं सुना उस वक्त। योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री उत्तरप्रदेश, इनके घर के बाहर भी वो पहुंचे, लेकिन तमाम कोविड का, आचार संहिता का बातें कह कहकर उनको वापस लौटा दिया गया। और अब उस बेटी की उसी नेता के ठिकाने से लाश मिली है, उसी सपा नेता के ठिकाने से उस बेटी का शव मिला है। आज मां बेबस है, पिता बेसुध है, पुलिस तो आजाद है, बाइट दे रही है, मीडिया के सामने कह रही है कि ठीक है पुलिस वाले ने एफ I R नहीं लिखी थी, उनको सस्पेंड कर दिया है, जिस थानेदार ने नहीं लिखी थी उसको सस्पेंड कर दिया है, जिस कांस्टेबल ने लापरवाही दिखाई है उसको सस्पेंड कर दिया। अरे साहब, अब तो यू पी की जनता को यह सवाल करना होगा कि बेटी उस घर की मर गई। सबको पता था, उसकी मां कह रही थी कि उस सपा नेता ने उसकी बेटी को कैद किया है, छुड़वाओ। दो हज़ार बाईस ये चल रहा है, योगी राज है, रामराज की बात की जाती है, और एक मां उसी उत्तरप्रदेश में कह रही है कि सामने उस नेता के घर में मेरी बेटी बंद है, चलो पुलिस साहब। तो पुलिस कहती है अरे चलो हटो, नेताजी नेताजी नेताजी। तो यह हुआ है उन्नाव में दो माह लगभग पहले एक बेटी लापता हो जाती है, उसकी मां पुलिस में कंप्लेंट करने जाती है, पुलिस वाले दुत्कार कर भगा देते हैं और कहते हैं कि भाग गई होगी किसी के साथ। वो मां कहती है कि मुझको पता है वो सपा नेता के घर पर है, वही उसको उठाकर ले गया है। पुलिस नहीं जाती, पुलिस कुछ नहीं करती। एक महीने के बाद वो बेटी जब नहीं लौटती है, जब कुछ नहीं होता, तो उसकी मां लखनऊ पहुंचती है, उन्नाव से लखनऊ। लखनऊ जाकर अखिलेश यादव के काफिले के सामने वो आत्मदाह की कोशिश करती है, जिसके बाद वो कहती है कि अखिलेश साहब अपने नेता से कहकर तो देखो, शायद छोड़ दें उसे। वो नहीं छोड़ते ना अखिलेश जी सुनते हैं। जिसके बाद पुलिस हालांकि हरकत में आती है और तब जाकर एफ I R करती है। उसके बाद सी ओ कहते हैं कि ठीक है, टीम गठित कर दी गई है। कोई टीम गठित नहीं की जाती, कुछ भी नहीं होता। अब जाकर जब वो योगी जी के पास पहुंचती हैं, तमाम जगहों पर पहुंचती हैं, अब जाकर एस ओ जी की टीम गठित होती है, एस ओ जी की टीम काम करती है और अब जाकर उस बेटी का शव उसी नेता के घर में, उसी नेता का जो आश्रम था, जो प्रॉपर्टी थी उसकी प्राइवेट प्रॉपर्टी, उसके अंदर गड़ा हुआ उसका शव जो है बरामद किया जाता है। वो जो नेता है उसका एक दोस्त है, सर्विलांस के जरिए उसको ट्रेस किया जाता है। जो नेता है वो पहले से गिरफ्तार कर लिया गया था, जेल में है। उसका दोस्त को ट्रेस किया जाता है, उसके देश को दोस्त को पकड़ा जाता है। उसका दोस्त पूरी पोल पट्टी खोलता, वो बताता है कि नेता के साथ मिलकर मैंने ही उसकी हत्या की है, पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ गई है, गला घोट कर हत्या की गई है। यह उत्तरप्रदेश का आज का सच है। दो हज़ार बाईस में उत्तरप्रदेश में राम राज्य जैसे भारी भरकम शब्दों के बीच यह सब कुछ चल रहा है। क्या कुछ कहना है उनकी मां का, पहले आपको यह सुनवाते हैं, फिर आपको बेशर्म पुलिस क्या कह रही है उसको सुनवाएंगे। पहले मां क्या कह रही है उसको चलाइएगा जरा।
हमारी बिटिया को rajol singh ने आश्रम में मार के गाड़ दिया।
नहीं, आप लोग आश्रम पहले आई थी?
हम पहले प्रेम नारायण दीक्षित को लेके आए थे, पूरा आश्रम खोल के दिखा दिया। ये कोठी जो तीन मंजिल की नहीं दिखाई, कहने लगे इससे कोई मतलब नहीं है, ये इस पे चल रहा मुकदमा। और इसी में मेरी लड़की बंद थी। हमने दरोगा जी को फोन किया, प्रेम नारायण दीक्षित को फोन नहीं उठाया, स्विच ऑफ कर लिया फोन। अगर ये आ जाते मेरे साथ में तो मेरी लड़की जिंदा मिल जाती।
ये rajol singh कौन है?
rajol singh एक जल्लाद आदमी है भैया, अशोक सिंह का भाई है।
कि, कितना समय हो गया आपकी लड़की को गायब हुए?
दो महीने हो गए, तीसरा महीना चल रहा है।
पुलिस के पास कब गई थी आप?
पुलिस प्रशासन के पास हम आठ तारीख को लड़की उठाई गई थी, नौ तारीख से जाना शुरू किया, किसी ने कोई सुनवाई नहीं की। यही कहा कि तुम्हारी लड़की बालिग है, कहीं भाग गई होगी, आ जाएगी, बयान करेगी।
कौन कह रहा था ये?
जितने अधिकारी हैं, सी ओ, इंस्पेक्टर, सबने यही कहा। एस पी साहब से डेढ़ महीने तक हमसे मिलने नहीं दिया। कहे तुम्हारी लड़की बालिग है, किसी के साथ में गई होगी तो आ जाएगी, बयान करेगी आके। और सी ओ साहब यही कहते रहे कि जैसे ही हमें पता चलेगा हम बताएंगे। कहने लगे तीन टीमें तुम्हारी लड़की को ढूंढने के लिए लगी हैं, अब कोई टीम नहीं लगी थी। अभी पच्चीस तारीख को मैटर एस ओ जी सर को दिया गया है। मेरी लड़की को बराबर झूठ बोलते रहे।
क्या लगता किसकी लापरवाही है इसमें?
आज आपको कैसे जानकारी मिली?
मेरे भाई को पता चला, मेरे भाई ने तुरंत फोन किया, बिटिया बिटिया मार डाली गई, rajol singh उठा के लाए हैं।
आपकी बेटी यहाँ आश्रम में कैसे आई थी? कहाँ से?
अच्छा, ये किसी राजनीतिक पार्टी से बिलोंग करते हैं?
हाँ भैया, हमें कुछ नहीं पता है।
क्या लगता किसकी लापरवाही है इसमें?
इसमें पुलिस की लापरवाही है भैया। पुलिस के इंस्पेक्टर कहने लगे तुम्हारा जरिया है पैसे कमाने का, उससे पैसा तुम मांग रही हो, चार लाख लड़की तुम्हारे पास है और मेरा बच्चा मेरे पास होता तो हम क्यों इधर उधर घूमती है, कोना कोना छोड़ दिया हमें इंस्पेक्टर।
किसने कहा था ये?
तो माँ के एक एक शब्द को ध्यान से सुनिएगा, एक एक शब्द, एक एक शब्द बहुत गहरे हैं। एक एक शब्द में वो जो आज बोल रही है वो एक एक शब्द सच है। उन्होंने कहा कि पुलिस ने पहले ही दिन से कोई सुनवाई नहीं की, पहले ही दिन से कोई सुनवाई नहीं की गई। अब ये जो इसकी मां कह रही है, इसको जो प्रदेश की सरकार कह रही है उनसे जरा मिलाकर देखिएगा। प्रदेश की सरकार महिला सुरक्षा की बात करती है, रोजाना करती है, हर घंटे हर मिनट करती है, लेकिन ये मां कह रही है कि पहले ही दिन से पुलिस ने कोई सुनवाई नहीं की। पूरा ए टू जेड, नीचे से लेकर ऊपर तक पूरा जो भी पुलिसिया तंत्र था, सबने गैर जिम्मेदाराना व्यवहार किया। दूसरी बात कि यहां पर जो सपा नेता है उसका इतना वर्चस्व बताया गया है कि उसको पता था इस पीड़ित मां को कि उसकी बेटी को इसी ने अगवा किया है, लेकिन इसके बावजूद पुलिस ने सीधे तौर पर कोई कार्रवाई नहीं करी। अगर पहले दिन कार्रवाई की होती, मसलन आठ दिसंबर को ही अगर उसके घर पर पूरा छापा मारकर पूरा ढूंढा होता, पूरी तफ्तीश की होती, उठाया होता, पूछताछ की होती, तो शायद उसकी बेटी बच सकती थी, ऐसा कहना है। लेकिन इसके बाद भी खैर आज पुलिस का क्या कहना है, अधिकारी साहब का क्या कहना है, ये आपको सुनवाते हैं। इस पूरे मामले में फिलहाल अभी तक बता दूं तो एस एच ओ थाना प्रभारी को सस्पेंड करा गया है, इसी बात से मिट्टी डाली गई है। बाकी पुलिस क्या कुछ कह रही है इसको जरा सुनवाइएगा थोड़ा सा।
पिछले पिछले आठ दिसंबर से एक युवती की गुमशुदगी दर्ज की गई थी और ये उसी की डेड बॉडी आज यहाँ पे बरामद हुई है। इसमें बाद में एफ I R दर्ज में तरमीम कर दिया गया था और इसकी सी ओ सिटी द्वारा विवेचना की जा रही थी। इसमें जिसके ऊपर संदेही आरोपी था उसको हमने गिरफ्तार किया था। उसके बाद में भी कुछ और सूत्रों के अनुसार हम लोग अपनी जानकारी कर रहे थे। आज उन्हीं के कंक्लूजन के आधार पर आज यहाँ पे डेड बॉडी बरामद की गई है और इसमें हम आगे की पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद अग्रिम वैधानिक कार्रवाई करेंगे और जो लोग भी इसमें शामिल रहे इस घटना में उसको हम निश्चित तौर पर सजा दिलाएंगे।
तो कोविड प्रोटोकॉल का ध्यान रखें, मास्क लगाए। ये जो पुलिस साहब आपको दिख रहे थे अभी, ये कह रहे थे कि एक महीने तक जो रिपोर्ट नहीं लिखी गई वो लापरवाही दिखी और ऐसे में थाना प्रभारी को सस्पेंड कर दिया गया है। इस थाना प्रभारी को सस्पेंड करने से क्या जिस मां ने बेटी को खोया है उसकी बेटी वापस मिल सकती है? नहीं मिल सकती। लेकिन ये अब सब नौटंकी है। अब जांच होगी, फलानी जांच होगी, ये जांच होगी, वो जांच होगी, वो दलित बेटी तो चली गई। और ये कौन सा कौन सा ये रसूख है जिसके चलते ये नेता दलित बेटियों को इस तरीके से अपहरण करना, गरीब लड़कियों का अपहरण करना, और इनको डर नहीं है, इनको पता है कि पुलिस इनकी नहीं सुनेगी, पैसे का जोर है। इस पर थोड़ी सी चर्चा करने के लिए मेरे साथ बीजेपी से प्रदीप भटनागर साहब हैं और संजीव चौधरी साहब हैं मेरे साथ समाजवादी पार्टी से। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले प्रदीप जी, मैं आपसे बात करना चाहूंगा जरा। प्रदीप जी, सुबह उठो, अखबार उठाओ, उसमें लिखा होता है महिला सुरक्षा। इस सरकार में जो दी गई वैसी महिला सुरक्षा कभी आज तक देखी नहीं गई। पाषाण काल से लेकर आज तक ऐसी महिला सुरक्षा हुई नहीं कभी जो इस शासन में है। दूसरी चीज यह है कि दोपहर तक जब दफ्तर आओ तो चारों जो पचासों टीवी हैं उनमें एक ही बात चल रही होती है कि महिला सुरक्षा, महिला सुरक्षा, महिला सुरक्षा। और शाम तक, दोपहर तक ही मान लो, ये फीड आती है, रोजाना आती है, आती रहती है। एक बेटी, उसका एक गुंडा अपहरण करता है, एक महीने तक आपकी पुलिस एफ I R नहीं लिखती है, वो महिला दर दर भटकती है, रोज थाने रोज चौकी के चक्कर काटती है। आपका सी ओ जिम्मेदार है, आपका सी ओ उसको झूठा आश्वासन देता रहा लगातार। एस एस पी तक वो गई, जो अधिकारी थे वरिष्ठ अधिकारी, उनके पास तक गई, वो भी झूठा आश्वासन देते रहे। अब जाकर एस ओ जी की टीम लगाई गई इसके पीछे और अब जाकर घटना का खुलासा हुआ। जबकि पहले दिन से महिला कह रही थी कि जो rajol singh है इसी ने बेटी का अपहरण किया है, और आज उसी rajol singh के आश्रम जो उसकी प्राइवेट प्रॉपर्टी है उसी के अंदर, उसी के आसपास शव मिला है। अब आप ये समझा दीजिए कि ऐसे कैसे होगी, ऐसे कैसे महिला सुरक्षा होगी। अब आप इतना समझा दीजिए, जब आज भी आपकी पुलिस जो है वह रसूखदारों के सामने दंडवत प्रणाम करती नजर आ रही है।
देखिए जी, मैं समझाने के लिए नहीं आया हूँ।
हम्म
पहले जो पुलिस ने जो हरकत करी है तो पहले इसके लिए सरकार की तरफ से जिम्मेदारी लेते हुए इसके लिए बहुत ही शर्मिंदगी की बात है और मैं शर्मिंदा भी होता हूँ।
हम्म
अगर उत्तरप्रदेश की पुलिस ने ये और उसके नेतृत्व में ये चीजें हुई है तो बहुत शर्म की प्रदेश के लोगों के लिए भी, प्रदेश की पुलिस के लिए भी है।
हम्म
और प्रदेश की जो सरकार है वो पर, पर, पुलिस का चाल चरित्र को पूरी तरीके से चेंज और पारदर्शिता करने के लिए ही पांच वर्ष काम किया है और पुलिस को ही इतने पूर्ण अधिकार दिए कि उस अधिकार का गलत फायदा ना उठा के लॉ एंड ऑर्डर कायम करे, लोगों के डर निकाले जाए, जो लोग शाम चार बजे के बाद घर से नहीं निकल पाते थे उन चीजों को लेके ही पुलिस को सजग और तैयार किया गया था।
हम्म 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 हम्म
मगर जो आज आप जितनी आज आपने अभी जितनी मैं सुन रहा था आपको, वाकई में आपने जितने भी शब्द रखे उन शब्दों में इतना दर्द था और इतनी तड़प थी कि शायद अगर आप कहीं जज होते या कहीं ऊपर पद होते क्या करते आप, मैं समझ सकता हूँ इस चीज के बारे में।
हम्म हम्म
और मेरी आपके साथ संवेदना और परिवार के साथ भी है।
हम्म हम्म नहीं, मुझको इतना बता दीजिए।
देखिए, जो जिस थाना इंचार्ज ने हरकत करी है, थाना इंचार्ज ने जो हरकत करी है वो माफी लायक नहीं है और उस पर जो कार्रवाई होगी होगी जिंदगी में कभी वो कुर्सी पे बैठ नहीं पाएगा।
हम्म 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 हम्म
ये तो मैं पहले मैं आपके चैनल पे आश्वासन दे दूं पहले चीज तो, और ये हंड्रेड परसेंट है।
हम्म हम्म हम्म
और जो सी ओ साहब के बारे में बता रहे हैं, सी ओ ने जो ये टाल मटोली करी है उनको भी नोटिस दे दिया गया है और उनको भी जल्दी से छुट्टी भेज भेज दिया जाएगा।
हम्म हम्म
मगर मजबूरी क्या है कि अभी हाथ बंधे हुए हैं, और हाथ क्यों बंधे हुए हैं?
हम्म हम्म हम्म
क्योंकि आचार संहिता लगी हुई है। मगर तैयारी पूरी है, माफी किसी के लिए नहीं है और इस माफीनामे को हमने आगे भी देखा है।
हम्म मतलब ये सड़ी हुई सोच वाले पुलिसकर्मी आपके पूरे तंत्र में शामिल हैं, तो इसके लिए भी आपको कुछ चलाना पड़ेगा, सफाई अभियान कुछ तो चलाना होगा।
समाजवादी पार्टी के पुलिस को, हाँ हाँ देखिए बिल्कुल, देखिए पुलिस को चेंज करने के लिए प्रदेश के अंदर एक लाख युवाओं की भर्ती करी गई।
हम्म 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 हम्म
पुलिस के चरित्र को चेंज करने के लिए अस्सी हजार जो पुलिसकर्मी उन्हें पदोन्नति दी गई क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर कायम हो।
हम्म हम्म हम्म
इस पुलिस को चेंज करने के लिए उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर सत्रह तक जो महिलाओं की भर्ती नहीं होती थी उनकी तीन गुना भर्ती करके हर थाने के अंदर महिला डेस्क बनवाया गया, इसलिए कि कुछ चीजों को परिवर्तन लाया जाए।
हम्म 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 हम्म
मगर जब आपके चैनल पे सुन रहा हूं और जो चीजें आपने रखी उससे लगता है कि उत्तरप्रदेश की पुलिस को अभी समय लगेगा चेंज होने में,
हम्म हम्म
और अभी उत्तरप्रदेश की पुलिस कहीं लगता है उस नशे में बैठी है कि समाजवादी पार्टी की सरकार चल रही है और उसका शासन आ जाएगा और वो उसमें जो गुंडागर्दी चलती थी चल जाएगी।
हम्म हम्म हम्म
उनके दिमाग से मैं कहूंगा आपके माध्यम से कि दिमाग से निकाल दे चीजें।
हम्म
ये भारतीय जनता पार्टी का शासन है और मुख्यमंत्री जी जो है आदित्य योगी आदित्यनाथ जी का शासन है, उसमें सीधा और कड़क होकर काम करना पड़ेगा, नहीं तो इस्तीफा देके या सस्पेंड करके घर भेजा जाएगा उनको।
हम्म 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 ठीक है, हम्म ठीक है संजीव चौधरी साहब।
मगर समाजवादी पार्टी समाजवादी पार्टी का चाल चरित्र जो सामने आया है फिर से कि वो बेटे के बाप की चीज बेटे में, ये बहुत शर्म की बात है।
हम्म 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 हम्म
मैं तो यही देखना चाहता हूं कि दिल्ली से कौन कौन दौड़ेगा, भूपेश बघेल दौड़ेंगे या अशोक गहलोत दौड़ेंगे या अखिलेश जी अब लखनऊ से दौड़ेंगे या फिर प्रियंका जी दौड़ेंगे।
हम्म
पर इंतजार इस चीज का, ट्वीट का इंतजार है कि फिर एक बेटे के साथ हुआ है।
सबसे पहले सबसे पहले सबसे पहले यकीनन सबसे पहले यकीनन आपको दौड़कर जाना चाहिए। फिलहाल ठीक है, अब मैं बात करूंगा संजीव चौधरी साहब हैं।
हम तो दौड़, देखिए अगर हम अगर हम दौड़ेंगे तो उसे राजनीतिकरण दे दिया जाएगा, मगर हम लोग अब लखनऊ बैठ के ही इस लॉ एंड ऑर्डर को ठीक करेंगे और जिन्होंने गलतियां करी है और उनको अंजाम तक पहुंचाएंगे।
हम्म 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 ठीक है, संजीव चौधरी साहब मेरे साथ हैं, आप समाजवादी पार्टी से नेता हैं। संजीव चौधरी साहब, ये बताइए, जब कुलदीप सेंगर का मसला हुआ था इसी उन्नाव से, तब आप जोर शोर से पूरी आवाज़ बुलंद कर रहे थे, रोजाना मैं आपके देखता था आपके नेताओं को। हाथरस का कांड हुआ, आप सबसे आगे नजर आए। अब तो आपके ही नेता हैं, आपके ही घर की बात लग रही है, जिनका चार साल पहले देहांत हो गया था, वो आपके यहाँ मंत्री पद से नवाजे गए थे, उन्हीं का बेटा है ये, उन्हीं का गुंडा बेटा है ये rajol singh. ये इस हाई लेवल का गुंडा वायरस से विकृत व्यक्ति है, जिस व्यक्ति पर उसकी मां बता रही है कि आठ दिसंबर से ही उसको पता था कि यही व्यक्ति उसके बेटे को उठाकर ले गया है, और यही मां अखिलेश यादव के गाड़ी के सामने खड़ी हो गई थी और कहा था मैं आत्मदाह कर लूंगी, और अखिलेश यादव से कहा था कि साहब अपने नेता को समझाओ, मेरी बेटी को छोड़ दें। ये आज के दो हज़ार बाईस की ये बातें बता रहा हूं, दो हज़ार इक्कीस बाईस की, कि आज के समय में भी ऐसा है कि राजा के तरह अखिलेश यादव के सामने वो मां गई, उसने कहा कि अपने लोगों से कहो मेरी बेटी को छोड़ दें, क्योंकि वो तंत्र से तो हार गई थी, पुलिसिया तंत्र से, तो वो आपके पास पहुंची कि अपने नेता से कहिए कि मेरी बेटी को छोड़ दें, और आज उसी नेता के ठिकाने पर यह शव मिला है। आज आप क्या कहेंगे?
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बता दूं, ये घटना जो हुई है इसमें बड़े दुख की घटना है।
हम्म हम्म
ये कोई भी हादसा किसी के साथ भी हो सकता है, ये इसमें मैं दुख प्रकट करता हूँ
हम्म हम्म
जो भी ये घटना हुई है।
हम्म
और रहा सवाल पुलिस तंत्र का, सबसे पहले जिम्मेवारी सरकार की होती है, जो लोग सरकार में बैठे।
हम्म नहीं, वो तो हार गए, उनसे उनकी बात नहीं कर रहा हूं मैं, वो तो यहां पर हार गए।
नहीं नहीं, अब मुझे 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 सबसे पहले जिम्मेवारी, हार गए तो, तो उनको इस्तीफा दे देना चाहिए।
हम्म हम्म
अभी जाकर के इस्तीफा दे दें को हम हार गए हैं।
अभी संजीव जी क्या कह रहे थे, ये हादसे होते रहते हैं,
आप भटनागर जी बोलने तो दीजिए।
हम्म
भटनागर जी जब आप बोल रहे थे,
हादसे होते रहते हैं।
हम्म
नहीं नहीं मैं हाँ नहीं नहीं मैं सुन मैं इस हादसे होते रहते हैं, नहीं
जब आप बोल रहे थे तो मैं नहीं बोला कुछ भी।
हम्म
नहीं मैं नहीं बोलूंगा बिल्कुल भी, ये हादसे होते रहते हैं, मैं इसका मतलब थोड़ा समझना चाह रहा था।
मैंने कब कहा हाथ से होते रहते?
नहीं, आपने कहा अभी, चलिए आगे बताइए।
अभी बोला है लाइव सुन ले
नहीं नहीं, मैंने ये कब कहा हाथ से होते रहते? आप दोबारा वीडियो निकाल लीजिए। मैंने ये कहा,
अरे आपने आपने कहा है, आपने कहा है हादसे होते रहते हैं, आपने कहा है।
मैं आप सुनाइए मुझे जरा,
चलिए आप आगे बढ़िए।
तो मुलायम सिंह जी ने भी कहा था कि बच्चे गलती करते रहते हैं।
आप सुनाइए, आप सुनाइए जरा मुझे, अगर मैंने कहा है तो आप सुनाइए मुझे।
अरे आपने कहा है साहब, आपने कहा है कि हादसे होते रहते हैं, आपने कहा है ये बात, आप मान लीजिए इस बात को।
पहले नहीं कहा, मैंने ये मैंने ये कहा है कि जो हादसे सरकार में हो रहे हैं या होते हैं या होते रहते हैं, उनकी जिम्मेवारी आप पूरा सेंस देखिए।
हाँ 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 ठीक है, चलिए आगे बढ़िए, आप आगे बढ़िए।
कोई भी हादसे जो होते हैं, हादसे होने के लिए ही बने हैं, चाहे इनकी सरकार हो।
हाँ हम्म क्या क्या बोल रहे हैं आप, क्या बोल रहे हैं आप?
मैं ये कह रहा हूं, हादसे जो होते हैं वो उत्तर
हाँ, हादसे होने के लिए बने हैं, आप क्यों ऐसी बातें कर रहे हैं जिस पर मुझे कहूं आपसे जवाब मांगा है, आप जवाब दीजिए। क्या आप बोल रहे हैं हादसे होते रहते हैं, आपकी सरकार आएगी तो
हादसे होते नहीं
ये इनकी मंशा
यह हादसे देंगे क्या?
है क्या? दुर्घटना नहीं होती?
ये क्या बातें बोल रहे हैं आप?
क्या है?
नहीं,
जिस हादसे की हम बात
ये
दुर्घटनाएं नहीं होती क्या?
कर रहे हैं उसका कॉन्टेक्स्ट समझिए आप।
समाजवादी पार्टी है, इनके प्रेरणा शुरू करते रहते हैं।
लेकिन उस पे उस पे जिम्मेवारी किसकी है?
हम्म
जिम्मेवारी किसकी है?
हम्म मैं ये कह रहा हूं मैं ये कह रहा हूं आपकी पार्टी का नेता, आपकी पार्टी पर गुंडा लोगों को सम्मिलित करने का आरोप लगता है, आपकी पार्टी के लोगों पर आरोप लगता है कि आप लोग गुंडागर्दी करते हैं, और ये खबर जो मैं बता रहा हूं आपको, इसमें आरोप है।
जिम्मेवारी सरकार की बनती है, जिम्मेवारी हमारी नहीं है। सरकार चाहे वो समाज, जब मैं मैं जब मैं बोल ही नहीं पाऊंगा तो जवाब कैसे दूंगा? मैं इनका भी जवाब दूं, मैं इनका भी जवाब दूं, मैं आपका भी जवाब दूं।
हम्म हम्म
पहले मुझे मुझे बोलने तो दो पूरा।
हम्म
कोई भी, चाहे वो समाजवादी पार्टी का है, चाहे वो बसपा का है, चाहे वो बीजेपी का है, चाहे कांग्रेस का है, जो गलत काम कर रहा है वो दोषी है।
हम्म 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 हम्म
इनके इनके इनकी पुलिस ने, इनके मुख्यमंत्री जी ने
हम्म हम्म
क्यों नहीं कार्रवाई की? फिर सब ये है, वो कौन है?
ठीक है, कार्रवाई वाली बात अलग है।
तो आप फांसी की सजा मांगते हैं।
ठीक है।
अरे आप बोल रहे तो बीच में क्यों बोल रहे हो आप भटनागर जी?
हम्म
जब आप बोल रहे थे मैं नहीं बोल रहा था।
हम्म
सवाल प्रश्न ये है कि वो कौन है, क्या है, वो बाद का विषय है।
हम्म हम्म
इसीलिए हमने कहा कि जो हादसे हो रहे हैं या होते रहते हैं उन पे कार्रवाई होनी चाहिए।
ठीक है। हम्म ठीक है, अब मैं एक बात आपसे करना चाहता हूं।
आपकी पुलिस ने, आपकी पुलिस दोषी थी, आपके मुख्यमंत्री दोषी थे,
ठीक है, ठीक है, मेरा मेरी जो सबसे बड़ी समस्या थी, ठीक है, हम्म ठीक है, मेरी जो सबसे बड़ी समस्या थी, हम्म जब मेरी सबसे बड़ी हम्म
क्योंकि आप सत्ता में हैं। आप ये कह करके कि हम आचार संहिता लगी हुई है, ये कह के अपना पीछा नहीं छुटा सकते।
हम्म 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 ठीक है,
आप इस्तीफा दीजिए, आपके बस की सरकार नहीं है चलानी, इस्तीफा दीजिए।
हम्म ठीक है, आपने कहा कि ये बाद की बात है कि वो कौन है कौन नहीं है, ये बाद की बात है, इसलिए मैं आप पर बाद में आया।
दोषी तो आप हैं
पहले मैंने प्रशासन जो यहां पर पूरी तरीके से फेल नजर आया है उसको लेकर मैं बात कर चुका हूं, मैं उन पर वापस जाऊंगा, लेकिन आपसे मैं बात कर रहा हूं अभी।
जी। नहीं, क्या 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 इन्होंने ये इंतजार किया?
संजीव चौधरी साहब, आपकी पार्टी से संबंधित व्यक्ति एक लड़की को उठाकर ले जाता है, अपनी प्रॉपर्टी में उसको रखता है, उसको दो महीने बाद कार्रवाई होती है, पूरा ताल्लुक आपसे है।
क्या क्या इन्होंने ये इंतजार किया?
अब आप लोग सवाल ये कर रहे हैं कि क्या सपा के जो जो गुंडा वाले जो एलिमेंट हैं, क्या वो आज भी जीवित हैं? क्या गुंडा एलिमेंट जो है वो आज भी समाजवादी पार्टी में है? और ऐसे लोग हैं जो इतना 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 मादा रखते हैं कि वो अपनी अगेंस्ट वाली जो सरकार है उसमें भी इस तरीके का काम कर सकते हैं।
देखिए, क्या क्या भारतीय
तो अगर आपकी सरकार आ गई तो क्या होगा?
क्या भारतीय जनता पार्टी के लोग इस बात का इंतजार कर रहे थे?
क्या भारतीय जनता पार्टी के पुलिस, भारतीय जनता पार्टी का सरकारी तंत्र इस बात को देख रहा था कि ये क्राइम हो और तब हम उस पर कार्रवाई करें?
हम्म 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 हम्म
क्यों नहीं इन्हें जांच बैठाई, क्यों नहीं इन्हें रिपोर्ट दर्ज करी, क्यों नहीं इन्होंने कार्रवाई करी? प्रश्न इस बात का है, प्रश्न इस बात का नहीं है कि वो कौन है, बहस इस बात की नहीं है,
हम्म क्यों? क्योंकि वो समाजवादी पार्टी से है, क्योंकि वो समाजवादी पार्टी से है।
सब बहस इस बात का नहीं है।
ठीक है, आप कहिए, आप कहिए, ठीक है, आप एक सेकंड, एक सेकंड, फॉर अ मोमेंट रुकिए, फॉर अ मोमेंट रुकिए।
अगर वो समाजवादी पार्टी से है, चाहे वो कांग्रेस से है, उसको जेल जाना चाहिए था।
अब आप यहां पर बोलिए, अजय मिश्रा टेनी जो है, उसका जो बेटा है आशीष मिश्रा, वो कौन है? उसको आप बीजेपी के मंत्री का बेटा बता बताकर ही तो संबोधित करते हैं, तो उसकी भी पहचान है।
तो हमने कब मना किया?
वहां भी प्रशासन पूरी तरीके से फेल है, यहां भी प्रशासन पूरी तरीके से फेल है, लॉ एंड ऑर्डर फेल है, लेकिन सपा का वो नेता है, सपा का नेता क्या गुंडा है?
देखिए, तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने तो इन्होंने तो इन्हें इन्होंने तो अपने दोषी मुख्यमंत्री दो,
सपा का नेता क्या गुंडा है? उसके पास क्या इतनी पावर है कि वो लड़कियों को उठाएगा, उसका मर्डर करेगा?
दोषी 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 मंत्री को
और पूरी जिम्मेदारी हम प्रशासन पर डालेंगे, पुलिस पर डालेंगे कि पुलिस ने उसको क्यों नहीं पकड़ा। सपा का नेता है वो तो ये हैबिट करेगा, ये काम करेगा, लेकिन आपकी पुलिस ने क्यों नहीं पकड़ा?
दोषी मंत्री को हटाया तक नहीं इन लोगों ने, इन लोगों ने दोषी मंत्री को हटाया तक नहीं, इन इन लोगों ने दोषी मंत्री को हटाया नहीं, जिन्होंने किसानों जिन्हें किसानों की हत्या रहे वो
सपा का नेता है तो क्या ये काम करेगा? ये सवाल का जवाब दीजिए। सपा का नेता है तो ये काम करेगा, सपा का नेता है तो वो ये काम करेगा। ये पुलिस की जिम्मेदारी है कि पकड़िए आप।
नहीं। किसने कहा, किसने कहा, किसने कहा, किसने कहा ये?
आप यही कहना चाह रहे हैं, आप यही कहना चाह रहे हैं?
नहीं, हम क्यों कहना चाह रहे ये आप कह रहे हैं, मैं तो नहीं कह रहा, मैं तो नहीं कह रहा, हमारा नेता तो नहीं कह रहा कोई।
हाँ हाँ, ठीक है, ठीक है। आपकी पार्टी से वो आपसे आपकी पार्टी से संबंधित व्यक्ति था, उसके पिता जो थे वो आपकी ही पार्टी में राज्य मंत्री थे।
किसने कहा आप बताइए,
अब मुझे इतना बता दीजिए कि उसके अंदर यह आइडियोलॉजी, ये उसके अंदर इतनी हिम्मत, इतना माइंडसेट कहां से आया कि वो सरेआम एक लड़की को उठा लेता है?
इनसे पूछिए ना इन्होंने कार्रवाई क्यों नहीं की। आप इनसे पूछिए, आप इनसे पूछिए कि कार्रवाई क्यों नहीं की इन्होंने, आप इनसे पूछिए ना।
हम्म मतलब आप करेंगे, आप करेंगे, इनके ऊपर है कि ये कार्रवाई क्यों नहीं कर रहे हैं।
बिल्कुल करेंगे, देखिए बिल्कुल करेंगे, बिल्कुल करेंगे,
आपका यही है, आपका यही है, बिल्कुल करेंगे। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए ठीक है, प्रदीप भटनागर आप पर आऊंगा। उन्होंने तो कह दिया करेंगे, आप बताइए आप कार्रवाई क्यों नहीं कर रहे हैं?
कार्रवाई करेंगे, बिल्कुल होगी। हमारी पार्टी, हमारी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी अगर कोई कार्यकर्ता अनुशासन तोड़ता है तो उस पर कार्रवाई करेंगे, जरूर करेंगे।
अब आप आपसे प्रदीप भटनागर साहब, जब प्रोग्राम शुरू हुआ था, ठीक है, बिल्कुल संजीव चौधरी साहब आपका मैं समझ गया। आपने कहा कि अगर ऐसा हमारा कोई भी व्यक्ति, हमारी पार्टी से संबंधित कोई भी गुंडा एलिमेंट अगर ऐसा काम करता है तो पुलिस क्यों नहीं कार्रवाई कर रही है? पुलिस की कार्रवाई करने की प्रथम जिम्मेदारी है, हमारी पार्टी का कोई व्यक्ति कुछ भी करे तो वो अलग चीज है।
अब उसके बाद हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी उस पर कार्रवाई करेंगे अगर कोई अनुशासन तोड़ता है तो।
हम्म अरे आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष जी की गाड़ी के सामने वो मां बिलख बिलख कर रोती रही, वो बिलख बिलख कर मां रोती रही।
अगर कोई तोड़ता है तो जांच करके उस पर उस पर उस पर कार्रवाई की जाएगी, उस पर कार्रवाई की,
उसने कहा कि साहब अपने नेता से कहो कि मेरी बेटी को छोड़ दे।
निश्चित कार्रवाई की जाएगी। किसने कहा कार्रवाई नहीं की जाएगी?
आपके नेता ने नहीं सुना, छोड़िए उसको। प्रदीप भटनागर साहब, आप इतना बता दीजिए, पुलिस के लिए तो हमने सीधे लिख दिया कि बेशर्म पुलिस, आप बता दीजिए आपकी सरकार को आज शर्म आ रही है?
मैंने अपने वक्तव्य पहले आपको कही थी, जो गलती पुलिस से हुई वो एक्सेप्ट करी और उसको सुधार की जरूरत है,
हम्म हम्म हम्म
एक्सपेक्टेशन से थोड़ी ना कुछ होता है।
उसके लिए भी हमने अब इस
हम्म हम्म दो महीने तक आपकी पुलिस ने, आपकी पुलिस सोती रही। क्या थाने चौकियां इसलिए बनाए गए हैं कि पुलिस वहां बैठकर सुबह शाम चाय पीती रहेगी, गरीब लोगों को इसी तरीके से उनका शोषण करती रहेगी और धन उगाही करती रहेगी, जो उस पर लगातार आरोप लगते हैं?
जी बिल्कुल मैं नहीं
क्या यही करते रहेंगे क्या? दो महीने तक वो थाना क्या कर रहा था?
मैं हाँ बिल्कुल बिल्कुल आपको थोड़ा सा और संज्ञान में दे दूं कि थाने में एस एच ओ के अलावा पूरा स्टाफ, पूरा का पूरा थाना का स्टाफ ही सस्पेंड कर दिया गया।
हम्म हम्म
थोड़ा सा इस बारे में भी थोड़ा मैं आपको रोशनी डाल दूं।
हम्म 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 हम्म
पहली चीज अभी देखिए, बिल्कुल जो गलती पुलिस डिपार्टमेंट से हुई है वो कोई डिनाई नहीं कर रहा मैं, और जिसने गलती करी और उसे एक्सेप्ट करते हुए उस पर गलती, उस पर कार्रवाई भी की गई है।
हम्म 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 हम्म
अगर सरकार पे, अगर मुख्यमंत्री जी पे अगर चीजें नहीं आती तो आज इस तरह पारदर्शिता जो खुला गया है, जो मंत्री का बेटा पकड़ा गया है तो पकड़ा नहीं जाता, भाग जाता है ये।
हम्म हम्म
और देखिए ये ये नई समाजवादी पार्टी है, ये कैसी समाजवादी पार्टी, वही समाजवादी पार्टी है। देखिए एक इनके यहाँ मंत्री हुआ करते थे, कैबिनेट मंत्री।
चलिए ठीक है, एक बात बता दीजिए प्रदीप भटनागर साहब, प्रदीप भटनागर साहब, मैं बिल्कुल आपको खत्म करने दूंगा।
मैं मैं खत्म मैं खत्म कर रहा हूँ मैं खत्म कर रहा हूँ मैं जी
प्रदीप भटनागर साहब, आपकी पुलिस से गलती हुई, मैं सबसे छोटे से ले रहा हूं, एक कांस्टेबल के पास वो मां सबसे पहले गई होगी, दीवान के पास गई होगी, उसने बताई होगी पूरी बात। पहले तो दीवान ने ही उसे डांट कर भगा दिया होगा, फिर उसकी चौकी इंचार्ज, थाना इंचार्ज से बातचीत हुई होगी, उसके बाद फिर वो सी ओ के पास गई, फिर वो पुलिस अधीक्षक के पास गई, फिर वो अखिलेश यादव के पास भी गई, फिर वो योगी जी से भी मिलने गई। इस पूरे सिस्टम में from down to top, bottom to top तक, नीचे से लेकर ऊपर तक, यह हुआ है कि उस बेटी की हत्या हो चुकी है, उस बेटी का शव मिला है, और सबसे टॉप पर जो बैठे हैं वो है आप। आप माफी मांगते हैं उस मां से? आप कुछ मत कीजिए, the least you can do, आप माफी मांगे।
बिल्कुल, अगर गलती है, नहीं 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 मैं देखिए बिल, बिल्कुल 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 माफी जी, मैं बिल्कुल बिल्कुल अगर मैं सर मैं आपकी बात पे आ रहा हूँ, अगर प्रशासन को लगता प्रशासन की गलती है, नहीं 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 बिल्कुल माफी मांगूंगा, मुझे कोई आपत्ति नहीं है।
गलती है आपकी, गलती है आपकी, गलती है आपकी, अगर नहीं गलती है आपकी, माफी मांगेंगे आप? हम्म हम्म
जिसने अपनी बेटी खोई है, जिगर का टुकड़ा गंवाया है, उसके दर्द को पता था।
हम्म
मैं मैं भी एक बेटी का मैं भी बेटी का बाप हूँ, मेरे दर्द को मैं समझ सकता हूँ।
हम्म हम्म हम्म
वो माँ कैसे बिलख रही थी। अरे वो तो इंसान है, माँ जो रो रही थी, अगर बंदर का बच्चा भी मर जाए तो माँ नहीं छोड़ती।
मतलब आप माफी नहीं मांगेंगे, मतलब आप माफी नहीं मांगेंगे। मैंने क्या कहा, the least you can do, आप माफी मांग सकते हैं, आप माफी मांगेंगे?
मैं दर्द को नहीं नहीं मैं नहीं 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 मैं क्यों नहीं माफी मांगू। मैं देखिए देखिए मैं अपने देखिए मेरी जो पुलिस, बिल्कुल उत्तरप्रदेश की जो गल, पुलिस ने गलती करी है, वाकई में मैं इसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। और ऐसी पुलिस को ठीक करने के लिए अब जो सरकार आएगी आज प्रारूप दूसरा करेंगे।
हम्म हम्म
हमने पुलिस को, सिस्टम को ठीक करने के लिए बहुत मेहनत करी है और उस पर कर भी रहे हैं, मगर जो बिगाड़ कर रख दिया मिसयूज के लिए, जो
हम्म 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 चलिए ठीक है।
या पुलिस को उसको सुधार में अभी समय है और करने में लगे भी हैं।
हम्म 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 ठीक है। प्रदीप भटनागर साहब, जैसे कि आपने एक बात कही, हाँ नहीं प्रदीप भटनागर साहब इसको पॉलिटिकल नहीं करेंगे, आपने जैसा कि कहा हम क्षमा प्रार्थी हैं।
देखिए हम ये जो अभी संजीव जी बोल रहे थे गलतियों पे गलती है,
मैं आपसे बस इतनी सी बात कहना चाहूंगा कि ऐसी घटनाओं को रोकने के लिए वाजिब कदम उठाने पड़ेंगे और ऐसे जितने लोग हैं, जितने ये विकृत मानसिकता के जितने पुलिस के लोग हैं, जो एक रुपया भी अगर सड़क पर लेते हैं, थानों में एक भी रुपया लेते हैं और कार्रवाई करना जिनका काम है, जिनको पैसा ही दरअसल इसलिए दिया जाता है, वो अगर कार्रवाई नहीं करते हैं तो ऐसे लोगों पर कार्रवाई करने का आपकी जिम्मेदारी है, चाहे आज आप सरकार में हो, कल कोई और भी सरकार में हो या आप ही सरकार में हो।
सरकार सरकार जब उत्तर प्रदेश के अंदर साहब बिल्कुल साहब दो हज़ार सत्रह में भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई,
हम्म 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 हम्म
जब से दो हज़ार सत्रह में सरकार में आई उसने महिला सुरक्षा को बहुत काम करने की कोशिश करी, करती भी है और स्क्वाड भी बनाई है, अब तो कमांडो लेवल तक पे आने वाली।
हम्म चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, चलिए ठीक है। समय की कमी के कारण यही रोक रहा हूं। प्रदीप भटनागर साहब, आपने महिला सुरक्षा की बात बहुत कर दी, मैं आपसे ये उम्मीद करूंगा कि आप सच में इस, इसको लेकर कुछ काम करेंगे। और सपा के हमारे साथी संजीव चौधरी साहब, जब आपके नेता का नाम आता है तो इसको ध्यान रखिए कि आप तब भी उतनी ही आवाज बुलंद कर सके जितनी आप अन्य मामलों में करते हैं। ऐसा लोगों के मन में मत भय पैदा करिए कि आपकी पार्टी का नेता कुछ भी करेगा और आप यहां बैठकर ये कहेंगे कि ऐसी घटनाएं तो होती रहती हैं, पुलिस की जिम्मेदारी थी, पुलिस ने सबसे पहले अपनी जिम्मेदारी क्यों नहीं निभाई। ठीक है, तो चलिए, तो आज के कार्यक्रम में जैसे कि हम बात कर रहे थे, आज हम बता रहे थे कि किस तरीके से एक उन्नाव में दिल दहला देने वाला एक घटनाक्रम हुआ है, जिसके चलते एक बेटी ने अपनी जान गंवा दी है। और इसमें शर्म की बात यह है कि थाना, चौकी, पूरा पुलिसिया तंत्र, वो मां गिड़गिड़ाती रही और पूरा पुलिसिया तंत्र एक नेता के सामने, एक मंत्री के बेटे के सामने नतमस्तक पड़ा रहा जमीन पर। यह आज की हकीकत है। शुक्रिया, कल एक बार फिर आपसे मुलाकात।
देखिए Bharat at nine Kavendra Chauhan के साथ।